Rajnandini Metals. इस स्टॉक के लिए मुझे काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट यहाँ पे आई है दोस्तों, बहुत दिनों से यहाँ पे लोग पूछ रहे हैं इसमें सर क्या करें, क्या करना चाहिए, एग्जिट करना चाहिए या एंट्री करना चाहिए वगैरह वगैरह वगैरह, सभी डाउट सॉल्व करेंगे। तो rajnandini metal stock का नाम है, आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको इसका नाम देख के एक चीज़ तो पता चल ही गई होंगी कि यहाँ पे कुछ इसका कुछ मेटल रिलेटेड काम तो ज़रूर होगा दोस्तों। Rajnandini metal, राजनंदिनी एक जस्ट सिंपल वर्ड है। तो काम देख लेते हैं पहले कंपनी का। तो यहाँ पे दोस्तों कंपनी का काम देखने के लिए हम यहाँ पे वेबसाइट पे चल जाएंगे, शॉर्ट में देख लेंगे। कंपनी का जो प्रोडक्ट है, आप कभी अगर आ, किसी इलेक्ट्रिकल शॉप पे जाओगे और वायरिंग खरीदोगे और अगर आपको वहाँ पे आर एम एल दिखता है तो उसका मतलब ये है कि वो rajnandini metal का यहाँ पे प्रोडक्ट है दोस्तों। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड इस कंपनी का पोर्टफोलियो भी है दोस्तों यहाँ पे। ओके, तो काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो में मतलब कैसे बोल सकता हूँ इसका, यहाँ पे रेलवे सेक्टर में भी है, केबल इंडस्ट्री में भी है, ऑटोमोबाइल में भी है, पावर ट्रांसफार्मर्स पे हो गया, सोलर हो गया दोस्तों, यहाँ पे इलेक्ट्रिकल हो गया और मोटर्स हो गए। मतलब डिफरेंट डिफरेंट जगह पे आप देख सकते हो कि इस कंपनी का प्रेजेंस है। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है दोस्तों। आप कभी मोटर देखोगे, खोलोगे तो मोटर के अंदर आपको यहाँ पे कॉपर की वाइंडिंग दिखेगी, तो वो भी हो गया यहाँ पे rajnandini metal से। मतलब काफ़ी डाइवर्सिफाइड यहाँ पे कंपनी का काम है। ये चीज़ तो क्लियर होगी। अब देख लेते हैं पहले कंपनी का fundamental कि कंपनी का fundamental कैसा है दोस्तों। ओके, तो कंपनी के fundamental में शुरू करेंगे कंपनी के मार्केट कैपिटल से। तो दोस्तों यहाँ पे कंपनी का जो मार्केट कैपिटल है वो है 295 करोड़ का। इसका मतलब ये होता है दोस्तों ये एक माइक्रो कैप कंपनी है, ये कोई large cap mid cap company नहीं है दोस्तों, ये एक माइक्रो कैप कंपनी है। अब बात करते हैं कंपनी के स्टॉक पी की और इंडस्ट्री पी की। तो कंपनी का जो यहाँ पे स्टॉक पी है वो है 19.4 और इंडस्ट्री पी जो चल रहा है वो 19.8 है दोस्तों। मतलब स्टॉक पी को अगर इंडस्ट्री पी के साथ कंपेयर करें तो ना कि ये स्टॉक ओवर प्राइस्ड है, मतलब कि ओवर वैल्यूड है, ना कि ये स्टॉक अंडर वैल्यूड है दोस्तों। तो ओके, तो ये मतलब इसके एक एक्चुअल प्राइस पे आप बोल सकते हो सही से चल रहा है यहाँ पे। अब बात करते हैं आर ओ सी ई की और आर ओ ई की। तो आर ओ सी हम यहाँ पे देखने मिल जाता है 21.3% का और उसके साथ ही दोस्तों आर ओ ई देखने मिल जाता है 31% का। मतलब कि आर ओ सी और आर ओ ई यहाँ पे डिसेंट है दोस्तों। ओके, मतलब निगेटिव अभी तक तो कुछ हम यहाँ पे दिखाई नहीं दिया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जो कि है डिविडेंड यील्ड और डिविडेंड पे आउट यहाँ पे। ओके, तो कोई भी माइक्रो कैप कंपनी है, कोई भी स्मॉल कैप कंपनी है, तो ऐसे कंपनीज के अंदर हम यहाँ पे डिविडेंड देखने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम रहते हैं। ओके, और मैं आपको एक सजेस्ट करूँगा कि माइक्रो कैप और स्मॉल कैप कंपनीज में कभी भी डिविडेंड एक्सपेक्ट मत कीजिए। यहाँ पे डिविडेंड यील्ड हमें देखने मिल जाता है 0.62% का और उसके साथ ही दोस्तों डिविडेंड पे आउट यहाँ पे जीरो परसेंट का हमें देखने मिल जाता है, मतलब कोई डिविडेंड पे आउट यहाँ पे नहीं होता है दोस्तों। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोई भी स्मॉल कैप कंपनी है, माइक्रो कैप कंपनी, तो उसमें अंदर अगर एफ आई की होल्डिंग आ जाती है तो वो एक पॉजिटिव पॉइंट माना जाता है। और हमें यहाँ पे 0.03% की एफ आई आई की फॉरेन इन्वेस्टर्स की होल्डिंग देखने मिल जाती है। और वहीं पे अगर हम बात करें डी आई आई होल्डिंग की तो हमें यहाँ पे 0% की डी आई आई होल्डिंग देखने मिलती है। ओके, मतलब कि यहाँ पे एफ आई आई की ही होल्डिंग अभी है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर एफ आई आई की होल्डिंग भी कोई स्टॉक के अंदर है तो स्टॉक यहाँ पे थोड़ा अच्छा मान सकते हैं, बट यहाँ पे दिक्कत है कि परसेंटेज काफ़ी कम है, थोड़े और ज़्यादा परसेंटेज चाहिए था दोस्तों। ओके, तो ये हो गया कुछ एफ आई होल्डिंग और डी आई होल्डिंग का डिटेल्स। अब देखते हैं दोस्तों कंपनी के ऊपर कर्जा कितना है। तो कंपनी के ऊपर कर्जा है दोस्तों हंड्रेड करोड़ का। हंड्रेड करोड़ का कंपनी कर्जा लेके यहाँ पे बैठी है, काफ़ी तगड़ा कर्जा है दोस्तों। अगर आप मार्केट कैपिटल देखो तो मार्केट कैपिटल के मतलब ऑलमोस्ट यहाँ पे थ्री हंड्रेड करोड़ का मार्केट कैपिटल है, सौ करोड़ का तो यहाँ पे कर्जा है। तो कल अगर चाहे तो कंपनी क्या कर्जा इजीली फेड सकती है? नहीं दोस्तों, कंपनी के पास सिर्फ ट्वेंटी नाइन करोड़ का रिजर्व्स है। टाइम टू टाइम हर एक क्वार्टर में ये रिजर्व्स बढ़ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बट आप अगर बोलोगे कि कंपनी भरना ही चाहते तो कंपनी के यहाँ पे उनके एसेट्स बहुत से बेचने पड़ेंगे, उनका रिजर्व देना पड़ेगा, तब जाके दोस्तों यहाँ पे कंपनी कुछ उनका कर्जा यहाँ पे पूरा फेड सकती है। बट धीरे धीरे अगर करे तो कंपनी आने वाले समय में यहाँ पे डेट फ्री भी हो सकती है, बट टाइम लंबा होगा दोस्तों। ओके, प्रोमोटर होल्डिंग देख लेते हैं। मैं हमेशा आपको बोलता हूँ दोस्तों मिनिमम 51% की प्रोमोटर होल्डिंग कोई भी स्टॉक में रहनी चाहिए, तो वो स्टॉक को आप यहाँ पे अच्छा मान के चल सकते हो। ओके, क्यों दोस्तों? बिकॉज 51% के नीचे अगर जाती है तो पब्लिक के पास स्टॉक्स ज़्यादा हो जाते हैं और रिस्क फैक्टर जो रहता है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बढ़ के आ जाता है दोस्तों। तो इसकी वजह से मैं यहाँ पे हमेशा बोलते रहता हूँ कि प्रोमोटर होल्डिंग जो है वो यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा रहनी चाहिए। ओके, 51% से ज़्यादा। तो यहाँ पे हमने बेसिक डिटेल्स बहुत सी देख ली है। अभी हम बढ़ेंगे नेक्स्ट फंडामेंटल पॉइंट की तरफ। अभी हम देख लेंगे दोस्तों कंपनी के प्रोज और कंपनी के कॉन्स। प्रोज हमने ऑलरेडी बहुत से डिस्कस कर लिए और कॉन्स भी डिस्कस कर लिए, बट शॉर्ट में देख लेंगे। लास्ट फाइव इयर्स में कंपनी ने यहाँ पे बहुत ही अच्छी प्रॉफिट ग्रोथ बताई है सेवेंटी पॉइंट एट परसेंट की। बहुत अच्छा पॉइंट यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है, ये सिस्टम जनरेटेड रहता है दोस्तों। ओके, आर ओ ई की बात करते हैं, लास्ट थ्री इयर्स में यहाँ पे कंपनी का जो आर ओ ई मेंटेन्ड है वो है थर्टी फाइव पॉइंट सेवन परसेंट। तो ये भी एक अच्छा पॉइंट हम यहाँ पे लेके चल सकते हैं। Now let's move towards the cons. तो कॉन्स में प्रोमोटर होल्डिंग जो है वो डिक्रीज हो गई माइनस माइनस थर्टीन परसेंट से। ये कॉन्स हमें कंसिडर करके चलना ही होगा, इंपॉर्टेंट कॉन्स है। टैक्स रेट सीम्स लो, ये एक कॉन्स इतना ज़्यादा यहाँ पे इफेक्ट नहीं करता। Earnings include and other income, हमें कोई लेन देन नहीं है, हमें सिर्फ इस चीज़ पे लेन देन है कि कंपनी का सेल्स कैसे होता है, कंपनी कितना प्रॉफिट बना रही है, कितना इनकम जनरेट कर रही है, उनका सोर्स क्या है, वो हमें फिलहाल के लिए तो यहाँ पे इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं लगता है, ऐसे मुझे लगता है दोस्तों, ये मेरा ओपिनियन है। ओके, तो प्रोज एंड कॉन्स हो गए। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों अभी हम कंपेयर करेंगे इस कंपनी को सेम सेक्टर की अदर कंपनीज के साथ।
तो यहाँ पे इंडस्ट्री जो है इसकी माइनिंग मिनरल्स मेटल्स के अंदर आ जाती है और माइनिंग एंड मिनरल प्रोडक्ट्स के अंदर यहाँ पे इस सेक्टर के अंदर ये आ जाता है दोस्तों। सेम सेक्टर में आप देख सकते हो कोल इंडिया हो गया, वेदांता, बड़ी बड़ी कंपनीज, जीएमडीसी हो गई, ये देखने मिलती है। तो ये सब जो है ये लार्ज कैप कंपनीज है, मिड कैप कंपनीज है इनमें कुछ, बट यहाँ पे ये जो है Rajnandini Metal, ये एक माइक्रो कैप कंपनी है जो कि इनके साथ यहाँ पे आ जाती है। ओके, बात कर लेते हैं पी की, तो स्टॉक पी यहाँ पे काफ़ी लो है, अच्छा है, 19.38 का है। और वहीं पे अगर हम देखें वेदांता का तो वो है 44, लॉयड्स का देखें तो यहाँ पे 29 हमें देखने मिल जाता है, जीएमडीसी का 20 है जो कि ऑलमोस्ट राजनंदिनी के इक्वल है। ओके, तो ये पी कब बढ़ता है दोस्तों, एक क्वेश्चन होगा आपको यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो यार वेदांता तो काफ़ी अच्छा स्टॉक है, काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया, के पी कब बढ़ता है, जब प्रॉफिट जब स्टॉक ग्रोथ दिखाने लगता है, प्रॉफिट दिखाने लगता है, तब ऑटोमेटिकली पी इंक्रीज हो जाता है दोस्तों। ओके, और करेक्शन आता है तो फिर से पी थोड़ा कम हो जाता है, तो इस तरह से तरीके से यहाँ पे पी कम ज़्यादा होते रहता है। ओके, उसके बाद देखते हैं आरओसी। तो आरओसी अगर हम यहाँ पे देखें तो 21.26% का हमें आरओसी ही यहाँ पे इस कंपनी के अंदर देखने मिल जाता है। तो इतना ज़्यादा आरओसी नहीं, बट मैं थोड़ा एक्सपेक्ट और करता हूँ कि आने वाले समय में और आरओसी यहाँ पे इंक्रीज हो दोस्तों इस कंपनी के अंदर। ओके, तो ये हो गया कुछ इसका peer comparison, means comparison with other company same sector की। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो नेक्स्ट पॉइंट में जैसे कि मैंने मेंशन किया कि क्वार्टरली रिजल्ट्स देखना is very very important in any stock. कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म व्यू है तो क्वार्टरली रिजल्ट्स देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है। क्वार्टरली रिजल्ट्स में हम देख लेंगे इस कंपनी के सेल्स कैसे चल रही है। 2021 मार्च में 193 करोड़ का सेल्स कंपनी ने किया है। ओके, कंसिस्टेंट रहा है। सितंबर में बहुत ही तगड़ा सेल किया है 258 करोड़ का। फिर दिसंबर 2021 में 260 करोड़ का, मतलब जो सेल्स है देख सकते हो कंपनी का काफ़ी अच्छा चल रहा है। मतलब अगर हम बात करें 2021 में तो 190 करोड़ पे सेल्स है। अब बढ़ते हैं सीधा मार्च 2022 पे तो 193 करोड़ से सेल्स देखने मिल जाती है 326 करोड़ की। ऑलमोस्ट यहाँ पे आप बोल सकते हो कि डबल के आसपास यहाँ पे इसका सेल्स इंक्रीज हुआ है, वो भी एक साल के अंदर। अब देखेंगे थोड़ी गिरावट, अच्छी खासी गिरावट और फिर से स्टेबिलिटी। अब बढ़ेंगे मार्च टू मार्च, मार्च 2023 की तरफ। तो 2023 में हमें देखने मिल जाता है 335 करोड़ का स्टेबल है दोस्तों। अभी भी यहाँ पे देख सकते हो कितना स्टेबल यहाँ पे इसका सेल्स हमें देखने मिल जाता है। अब देख सकते हो थोड़ी गिरावट और स्टेबिलिटी, मतलब जो स्टेबिलिटी वाला पॉइंट है वो यहाँ पे अच्छा खासा आ चुका है। तगड़ी मोमेंट देखने मिलती है तो तगड़ा, मतलब तगड़ा सेल होता है तो तगड़ी मोमेंट भी हमें देखने मिल सकती है यहाँ पे नेक्स्ट क्वार्टर में। अब कंपेयर करते हैं इसके मार्च 2023 के लेकर मार्च 2024 के यहाँ पे रिजल्ट्स जो है, सेल्स जो है उसको, तो 335 से 315 सीआर का हमें यहाँ पे सेल देखने मिल जाता है। इतना ज़्यादा, इतनी ज़्यादा गिरावट नहीं कि यहाँ पे हम टेंशन ले दोस्तों।
अगर बहुत तगड़ी गिरावट रहती है, जैसे कि 335 से सीधा 150 हो जाता है, तो उस क्वार्टर में स्टॉक सेल करना चाहिए, ऐसे मुझे लगता है। और फिर से अगर 335 से अगर 250 है, 260 है, तो इसमें इतना टेंशन लेने वाली ज़रूरत नहीं रहती है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 335 से सिर्फ यहाँ पे हमें ट्वेंटी सी आर से सेल्स कम दिखाई दे रही है। ओके, ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर एक महीने में अच्छा सेल ही हो, थोड़ी थोड़ी गिरावट, थोड़ी थोड़ी यहाँ पे इंक्रीमेंट भी देखने मिलती है स्टॉक्स के अंदर। तो अगर हम सेल्स को देखें तो इतना ज़्यादा इशू यहाँ पे ये बन के नहीं आता है दोस्तों। यहाँ पे सिर्फ मुझे इस क्वार्टर में एक दिक्कत लगी, यहाँ पे आप टैक्स देखोगे ना तो 42% का यहाँ पे टैक्स कंपनी को यहाँ पे लगा है, जिसकी वजह से उनका जो यहाँ पे नेट प्रॉफिट है इस क्वार्टर में वो सिर्फ 0.29 CR का हमें यहाँ पे देखने मिला है दोस्तों। अभी हम बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, प्रॉफिट एंड लॉस देख लेंगे। यहाँ पे हम ये ईयरली बेसिस के ऊपर रहता है दोस्तों। यहाँ पे फिर से सेल्स देखेंगे, अभी हमने क्वार्टरली देखी थी, अभी अभी हम ईयरली देखेंगे। 2011 में से 6 करोड़ का सेल्स किया था, फिर 80 करोड़, 141 करोड़, बहुत ही अच्छी ग्रोथ दिखा रहा है, 137, 148 करोड़। तो दोस्तों थोड़ा स्किप कर लेता हूँ, सीधा बढ़ता हूँ मार्च 2023 की तरफ। बहुत ही शानदार ग्रोथ दिए और यहाँ पे सेल्स देखते देख सकते देख सकते हो पूरे साल में एक हज़ार उनतीस करोड़ का सेल्स यहाँ पे कंपनी ने किया है। मार्च 2024 में 1212 करोड़ का सेल्स किया, मतलब कि दोस्तों बहुत ही अच्छी तरीके से सेल्स कंपनी का इंक्रीज हो रहा है, मतलब कि कंपनी में बहुत अच्छा बिजनेस यहाँ पे बनते आ रहा है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं ईयरली नेट प्रॉफिट प्रॉफिट की। तो शुरुआत में तो दोस्तों हमें यहाँ पे कुछ नेट प्रॉफिट नहीं देखने मिलता है, फिर one C R, one C R, one C R, five C R, और सबसे ज़्यादा अगर हम देखें तो इस साल का है जो कि यहाँ पे फिफ्टीन सी आर का 2024 तक यहाँ पे इसने फिफ्टीन सी आर का लास्ट वन ईयर में यहाँ पे नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि बहुत ही अच्छा नेट प्रॉफिट में इस कंपनी के लिए यहाँ पे बोल सकता हूँ। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अभी हम देख लेंगे कंपनी का रिजर्व्स। कंपनी का रिजर्व्स देखना बहुत ज़रूरी है। मैंने जैसे बोला रिजर्व्स जितना ज़्यादा होगा उतना डेप्ट फ्री होने में मदद होगी। यहाँ पे रिजर्व्स की बात करें तो शुरुआत में तो कुछ रिजर्व्स नहीं थे। 2018 में कंपनी ने चार सी आर का यहाँ पे रिजर्व्स किया, नेक्स्ट ईयर सात सी आर तीन सी आर से बढ़ाया, फिर 2020 में सात से आठ। ये एक अच्छी चीज़ है, कोई भी कंपनी अगर उनके रिजर्व्स बढ़ा रही है और डेप्ट डेप्टर डेज कम करते जा रहे हैं तो बहुत पॉजिटिव चीज़ रहती है। ओके, आप देख सकते हो 22 में 11 सी आर पे आ गए, 23 में 14 सी आर और अभी इन्होंने रिजर्व्स बढ़ाया है 29 सी आर के। बहुत ही तगड़े यहाँ पे रिजर्व्स बढ़ाए हैं, बहुत ही अच्छा प्लस पॉइंट आप इस वाले ईयर में लेके चल सकते हो दोस्तों, जस्ट because कि इसने रिजर्व्स बढ़ाए। ऐसे मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि अगले तीन सालों में, चार सालों में जितना इसका डेप्ट है इसके ऊपर इसके रिजर्व्स जा सकते हैं, अगर ऐसे ही परफॉर्म करती है तो। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट में अभी हम डेप्टर डेज देख लेंगे। जैसे कि दोस्तों शुरुआत में डेप्टर डेज थे 381, 381 से डेप्टर डेज घट के आ गए 96 पे, फिर 64 पे। मैंने बोला जो भी कंपनी रिजर्व्स बढ़ाती है और डेप्टर डेज कम करती है वो कंपनी बहुत ही शार्प माइंडेड और बहुत ही अच्छा बिजनेस यहाँ पे बनाती है। 54 सी आर पे आ गए दोस्तों, रिजर्व्स घटा के फिर 45, सॉरी 54 डेज पे आ गए, फिर 45 डेज यहाँ पे हो गया डेप्टर डेज जो है। और अगर हम बात करें करंट ईयर की तो 7 डेज पे आ गया है, बहुत ही लो हो चुका है यहाँ पे डेप्टर डेज। इसका बहुत ही अच्छा प्लस पॉइंट आप इसको लेके चल सकते हो for this year. I hope दोस्तों आने वाले इसमें नेक्स्ट ईयर में यहाँ पे हमें फिर से मार्च में ये कम होते हुए दिखाई दे, नहीं कुछ तो स्टेबल तो भी चाहिए दोस्तों, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। ओके, अभी हम बढ़ेंगे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जो कि है दोस्तों share holding pattern. Share holding pattern मैंने जैसे कि स्टार्टिंग में भी डिस्कस किया, 51% के नीचे कोई भी कंपनी में पे आप शेयर होल्डिंग अगर रहती है तो बहुत ही रिस्की रहता है वो स्टॉक यहाँ पे। और यहाँ पे हमें 51% के आसपास नजर आ रही है, ना कि 51% से कम है, बट थोड़ा सा सोचने वाली चीज़ यहाँ पे ये रहती है दोस्तों। ओके, तो प्रोमोटर होल्डिंग डिसेंट है, इतनी ज़्यादा नहीं है। एफ आई की होल्डिंग आप देख सकते हो शुरुआत में तो कुछ भी नहीं दिखाई दे रही है, यहाँ से हमें एफ आई होल्डिंग का इंटरेस्ट नज़र आ रहा है। इन तीन वाले तीन इसमें क्वार्टर्स में आप देख सकते हो, यहाँ पे तो नहीं है दोस्तों। ओके, बट फिर भी एफ आई का इंटरेस्ट हमें यहाँ पे कंटिन्यूस नज़र आ रहा है, अंदर अंदर इन्वेस्ट करें, अंदर अंदर यहाँ पे रिवर्स कर रहे हैं। पब्लिक का ऑटोमेटिकली जितना रिमेनिंग रहता है वो है यहाँ पे 48.29% का। ओके दोस्तों, तो ये हो गया इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। बढ़ते हैं अभी चार्ट की तरफ। हमने यहाँ पे देख लिया कंपनी क्या करती है, हमने यहाँ पे फंडामेंटल्स देख लिए, अभी देखते हैं सीधा चार्ट की कंपनी का चार्ट कैसा है। यहाँ पे चार्ट के अंदर आ जाओ तो दोस्तों, और यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ मैं Rajnandini Metal. तो दोस्तों यहाँ पे मैंने इस कंपनी का चार्ट ओपन कर लिया है, थोड़ा सा इसको मैं यहाँ पे जूम आउट कर लूँगा, आपको यहाँ पे दिखाता हूँ दोस्तों। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इस स्टॉक ने शुरुआत कहाँ से की, एक रुपये के आसपास से यहाँ पे शुरुआत की इसने, एक डेढ़ रुपये, और कंटिन्यूस इंक्रीमेंट बताइए, कितनी इंक्रीमेंट बताए वो भी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही शानदार इंक्रीमेंट बताए, तीस रुपये तक ये स्टॉक जाके आए just because of its business, सिर्फ बिजनेस की वजह से। तो बात कर लेते हैं इसके सपोर्ट जोन की। तो देख सकते हो ये वाला जो जोन है सेम मैंने यहाँ पे मार्क किया है दोस्तों। ओके, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो अभी बात करते हैं करंट ईयर की। करंट ईयर के वन डे टाइम फ्रेम में मैं यहाँ पे इसका चार्ट ओपन कर लेता हूँ, थोड़ा सा आपको यहाँ पे देखने में आसानी होगी। तो करंट जो इसका डिमांड जोन है वो ये वाला है दोस्तों, जिसके अंदर जस्ट अभी ये स्टॉक एंटर हुआ है, जिसकी वजह से फिर से यहाँ पे मैंने वीडियो बनाई है। ओके, देख सकते हो ये जो एंट्री जोन है, एंट्री जोन किसे बोलते हैं, जहाँ पे कुछ तो एक तो इंस्टीट्यूशनल बाइंग हो या पब्लिक का उस प्राइस पे इंटरेस्ट ज़्यादा हो, या इस प्राइस पे आया तो मैं स्टॉक उठाऊंगा। मुझे बताओ अगर आज टाटा मोटर 300 पे आता है तो क्या आप नहीं उठाओगे? तो उसे बोलते हैं डिमांड जोन। ओके, पब्लिक का एक माइंडसेट। तो ये हो गया, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे तगड़ा पॉइंट और वॉल्यूम भी देखने मिला था, और सेम सेम पोजीशन में अभी ये स्टॉक फिर से एंटर होने जा रहा है। यहाँ पे एक बार ट्राई किया, दो बार किया, तीन बार किया, बट सही से एंटर नहीं हुआ। टच करके रिवर्स दिया है, मतलब कितना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे ये है फिलहाल के लिए दोस्तों, आप देख सकते हो। और इसी के अंदर अभी एक स्टॉक एंटर होते जा रहा है। So this is the best buying zone मेरे हिसाब से। आप रिसर्च कीजिए इस पर प्रॉपर। ओके, अब बात कर लेते हैं अगर यहाँ पे आ, कोई एंटर हो जाता है, सपोज मैं एंटर होता हूँ तो हमें रेजिस्टेंस क्या लेके चलना चाहिए। तो दोस्तों मेरे हिसाब से इस कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा है। जितना ज़्यादा बिजनेस अच्छा रहता है उतना लॉन्ग टर्म में हमें यहाँ पे ग्रोथ देखने मिलती है। और यहाँ पे रेजिस्टेंस में इसका पर्सनली लेके चल रहा हूँ एटीन रुपीज़ के आसपास का, आप देख सकते हो एटीन रुपीज़ अबव, मतलब नाइनटीन रुपीज़ से लेकर ट्वेंटी वन रुपीज़ तक का जो ये जोन है, this is the first resistance we can say. Okay, तो ये हो गया पहला रेजिस्टेंस। अब हम देखेंगे सेकेंड रेजिस्टेंस इस स्टॉक का, जो कि काफ़ी बड़ा है। ये वाला जो रेजिस्टेंस है दोस्तों ये थर्टी टू रुपीज़ का है। आप सोच रहे होंगे यार इतना बड़ा ये पॉसिबल है? दोस्तों बिल्कुल पॉसिबल है। कंपनी का बिजनेस अच्छा बनता है, क्वार्टरली रिजल्ट्स कंटिन्यूस अच्छे आते हैं अगले तीन चार सालों में, तो ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। आपने ऐसी ऐसी कंपनीज देखी होंगी, देखी नहीं होंगी, मतलब जो कि सौ रुपये से लेकर कब छः हज़ार पाँच हज़ार तक हो जाए, ऐसे बहुत सी कंपनीज है दोस्तों। वारी रिन्यूएबल का एग्जाम्पल ले लो, मैं हमेशा आपको बताते रहता हूँ। ग्रीन पावर ले लो, तो कब क्या होगा कोई गारंटी नहीं रहती है। सिर्फ कंपनी का बिजनेस अच्छा बनते रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी यहाँ पर रहता है दोस्तों स्टॉक्स के अंदर। तो आर वन मैंने मेंशन कर दिया कि कौन सा पहला रेजिस्टेंस रहेगा, आर टू मेंशन कर दिया और मैंने बाइंग जोन भी यहाँ पे मेंशन कर दिया है, ओके, कि कौन सा बाइंग जोन यहाँ पे रहने वाला है दोस्तों।